मैकेनिक भाइयों, यह है टीवीएस की मोस्ट पॉपुलर रेडर 125 और आप सभी मैकेनिक भाइयों को अच्छी तरह से पता होगा कि इसके एक एक स्टेप को हम लोग समझ रहे हैं। सबसे पहले स्टेप में ये जान रहे थे कि इसका आईएसजी वर्क कैसे करता है, यानी कि इसके अंदर ना सेल्फ मोटर है ना ही गाड़ी के अंदर किक है, तो इसका इंजन कैसे वर्क करता है, कैसे स्टार्ट हो जाती है बिना सेल्फ और बिना किक के। दूसरे स्टेप में हम लोग ने इसके हेड के कैप को ओपन किया था, टॉप कवर को, और ये जाना था कि इसके अंदर थ्री वाल्व है या टू वाल्व दिया गया है। तो इसके अंदर हम लोग को थ्री वाल्व देखने को मिला था, जो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इसलिए क्योंकि इसके बॉडी पैनल में या कहीं पे ऐसा मेंशन नहीं है कि इसके अंदर थ्री वाल्व दिया गया है। और जब मैंने इसको ओपन किया जब पता चला कि इसके अंदर थ्री वाल्व है। आज की इस तीसरे स्टेप में, तीसरी वीडियो में ये समझेंगे कि इसके क्लच साइड के अंदर क्या-क्या मैकेनिज्म में चेंजेस है, क्योंकि आपको देखने को मिल रहा होगा यहाँ पे ना गाड़ी के अंदर किक है ना किक शाफ्ट। अब जब किक शाफ्ट नहीं है तो अंदर जो स्प्रिंग होनी चाहिए, जो टीथ होना चाहिए, वो कुछ भी नहीं होगा। और ऊपर भी देखें एक टीवीएस का यहाँ पे थ्री डी लोगो के साथ साथ एक अलग से प्लेट टाइट किया गया जो काफ़ी इंटरेस्टिंग देखने को मिलता है, जबकि ये एक फाइबर प्लेट है। तो सारी चीज़ें ओपन करेंगे, एक एक बोल्ट को हम यहाँ से जो है रिमूव करेंगे और अंदर के चीज़ों को देखेंगे, उस चीज़ को एक्सप्लेन करके आपको बताएंगे कि अंदर ऐसे क्या-क्या चीज़ें आपको खास देखने को मिलता है। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगी, बिना स्किप किए देखिए ताकि आप एक भी पार्ट्स को मिस ना कर सकें। तो चलिए इसके ये जो अंदर बेली ये कवर है, इंजन गार्ड, इसे निकाल लेते हैं और सारे बोल्ट को निकालते हैं, फिर अंदर आपको दिखाएंगे कि क्या अलग है, किससे आप इसे कंपेयर करेंगे, टीवीएस विक्टर से, टीवीएस फिनिक्स से, टीवीएस फ्लेम से, किससे इंस्पायर हुआ है इसका इंजन, सारी चीज़ें आपको बताते चलेंगे। उसके लिए सबसे पहले ये हमें जो कवर निकालना पड़ेगा, क्योंकि इस साइड भी बोल्ट्स हैं, ये निकालना पड़ेगा और ये निकालना पड़ेगा। चलिए सारी चीज़ें निकालते हैं, बिना कट के वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और एक एक स्टेप बताते चलते हैं। भी एक कन्फ्यूजन सभी मैकेनिक भाइयों के अंदर जनरेट ये होता है कि गाड़ी के अंदर ना किक है ना सेल्फ, तो अगर बैटरी का कभी डिस्चार्ज पड़ गई तो कैसे हमारी गाड़ी स्टार्ट होगी। तो उसका एक नॉर्मल सा मेथड होता है कि गाड़ी को आप धक्के दे के स्टार्ट कर सकते हैं। बट याद रखें, जब इस गाड़ी की बैटरी डिस्चार्ज हो गई किसी कारणवश, जो होता नहीं है, वो इसलिए नहीं होता है क्योंकि इसके अंदर सेल्फ मोटर लगा हुआ है ही नहीं। तो चाहे आप दिन में अगर 400 मरतबा यानी 400 अटेम्प्ट अगर आप इसके सेल्फ को यूज करते हैं तो गाड़ी की बैटरी डिस्चार्ज होगी ही नहीं, क्योंकि आईएसजी जनरेटर इसके अंदर लगा हुआ है जो ऑटोमेटिकली इसके मैग्नेटिक फील्ड को जनरेट करता है और गाड़ी का इंजन रन करना शुरू कर देता है। तो बैटरी डिस्चार्ज होने की कोई ऐसी चांसेस बनता ही नहीं। बट अगर कभी इन फ्यूचर अगर बैटरी डिस्चार्ज पड़ गई तो फिर गाड़ी आपकी जो है धक्के देने से भी स्टार्ट नहीं होगी। उसका ये कारण होगा क्योंकि बैटरी जब भी इस गाड़ी की डिस्चार्ज होगी जब इसके अंदर कोई बड़ा सा शॉर्ट सर्किट हो, यानी कोई इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट खराब हो। अब कोई भी नॉर्मल एक व्यक्ति समझ सकता है कि कोई भी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट खराब हुआ, उसके मदरबोर्ड शॉर्ट हो गए, तो उसके शॉर्ट सर्किट से अगर बैटरी डिस्चार्ज हुई और उस केस में अगर गाड़ी को स्टार्ट कर दिया जाए तो और चीज़ें खराब हो सकता है, समझ रहे हैं ना। तो बैटरी जब ख़राब हो जाएगी तो गाड़ी स्टार्ट किसी भी तरीके से आपको करना भी नहीं चाहिए और होगी भी नहीं। चलिए अब आगे हम आपको इसको ओपन करने का जो प्रोसीजर है वो मैं आपको बताता हूँ।
ये देखें, ये इस तरह से इसके प्लेट को मैंने ओपन किया, टीवीएस के इस लोगों को मैंने साइड किया इस दो बोल्ट के साथ। तो यहाँ पे एक आपको फिन टाइप देखने को मिलेगा इस तरह से कट कट सा। अब ये क्यों ज़रूरी है ये आपको समझना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि ये चीज़ें आपने सिर्फ ब्लॉक असेंबली में देखा रहेगा। और ख़ास तौर पर एक चीज़ आपको और बता दे चलूँ, जो हेवी सीसी की गाड़ियाँ होती है जिसके अंदर लिक्विड कूलिंग सिस्टम यूज किया जाता है, उसके ब्लॉक एकदम फ्लैट होते हैं, इस तरह से एकदम सीधा, कोई भी इस तरह से फिन बना नहीं होता है। वो इसलिए क्योंकि उसकी, उसको एयर कूलिंग की आवश्यकता नहीं पड़ती, क्योंकि गाड़ी पूरी पैनल से पैक होती है, तो उस समय उसको बाहरी एयर जो है हवा नहीं जा पाता है, तो हवा के ऊपर वो इंजन डिपेंड नहीं होता, क्योंकि उसके अंदर कूलिंग एफिशिएंसी होता है कूलेंट का, तो उससे इंजन ठंडा पड़ जाता है। यानी नॉर्मल शब्दों में अगर बताऊं तो ये जो फिन दिए गए हैं ये इसके इंजन को ठंडा करने के लिए दिए गए हैं। इधर से जो इसके एयर का फ्लो जाएगा तो इसमें से टकराएगा और इसी फिन की वजह से हमारी गाड़ी का इंजन काफ़ी हद तक एकदम ठंडा पड़ जाएगा। इस तरह से कई ऊपर के इसके अंदर टेक्नोलॉजी के अंदर बदलाव किया गया। मैं अगर अंदर दिखाऊं तो इस साइड भी अगर देखें ना तो ये देखें, ये जो हॉल दिया है ना कंपनी वालों ने, वो यहाँ से एयर इनटेक होता है। ये देखें, इस साइड से हमारी गाड़ी के अंदर एयर इनटेक होता है और ये एयर सारा जो है इसके हेड और ब्लॉक में पहुंचता है। तो मैकेनिज्म जो है एयर कूलिंग का जो काफ़ी बेहतरीन है और इससे हमारी गाड़ी का इंजन जो काफ़ी हद तक ठंडा किया जाता है। तो इस चीज़ से आपको पता चल गया होगा जिस गाड़ी में फिन लगा हुआ है तो समझ लीजिए कि वो हमारी गाड़ी एयर कूलिंग है या ऑयल कूलिंग है, और जिसका ब्लॉक असेंबली या इंजन पूरा फ्लैट है, पूरी बॉडी कवर्ड है, तो समझ लीजिए कि उसके अंदर आपको ऑयल कूलिंग देखने को मिलेगा, जिस सॉरी लिक्विड कूलिंग देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको कूलेंट डालना पड़ेगा। अब इसके ये जो कवर है इसे निकाल लेते हैं और पूरा जो है हम आगे का प्रोसीजर बताते हैं। अभी इसके सारे बोल्ट को मैंने क्लच साइड से निकाल लिया है। अब इसको थोड़ा सा ऐसे ऊपर पुश करेंगे ना तो इसके अंदर से इंजन ऑयल निकलना शुरू हो जाएगा। कंपनी फिटेड है, फर्स्ट टाइम इसे खोल रहा हूँ, हमें क्यों लगता है थोड़ा सा इसे हीट करना पड़ेगा। अब इसे थोड़ा सा ऐसे फर्स्ट टाइम जैसे ही आप इस तरह से इंजन को ओपन करते हैं और जल्दी वो खुलता नहीं है तो समझ लीजिए कंपनी फिटेड हो तो इस तरह से हीट करने के लिए जगह बने होते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे और ऊपर हर जगह पे। थोड़ा सा अगर हल्के हाथों से चोट भी मारेंगे ना तो ये आसानी से ऑयल निकलना शुरू हो जाएगा। ये देखिए, बस कीजिए, एकदम आसानी से निकल गया ना। देखिए सारा ऑयल जो है एक ही झटके में निकल गया। अब इसको हम बाहर निकालते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग है, अंदर हमें बदलाव अभी भी दिख रहा है। पहले मैं माइक को अच्छे से होल्ड कर लेता हूँ क्योंकि एक भी ऐसे पॉइंट को मिस नहीं करना हमारे मैकेनिक भाइयों के लिए काफ़ी ज़रूरी रहेगा। तो चलिए मैं आपको इसे निकाल के ही दिखाता हूँ। अब देखिए इसे मैं निकाल रहा हूँ बाहर, आप खुद देखिए।
वाली गाड़ियों में यही होता है कि ये निकलता जल्दी नहीं है, लेकिन देखिए विदाउट किक वाली में जो है ना फट से ये निकल गया। हमें ये पूरा कवर निकाल लेना था, बट आप जब भी ऐसा चेक करें या फिर कोई भी ऐसा क्लच प्लेट में ख़राबी हो तो आप उसे निकाल लें, ज़रूरी चीज़ है। ये देखिए पूरा मैंने इसे बाहर निकाल लिया है। अभी इसके क्लच कवर को जब मैंने ओपन किया है, काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें देखने को मिला इसके अंदर। और अगर देखें ना इसका ऊपर अगर किसी गाड़ियों से आपको कॉपी पेस्ट दिख रहा होगा, पर नीचे अगर देखें ना जो बीच का क्रैंक केस है पूरी तरह से रीडिज़ाइन किया गया है। मैं एक चीज़ देख लेता हूँ, टीवीएस की गाड़ियों में हमें एक ख़ास चीज़ देखने को मिलता है, जैसे इसे निकालते हैं तो इसके अंदर पुशर की गोली। जी हाँ, बदलाव इसके अंदर नहीं है। मैं तो अभी फर्स्ट इसे ओपन किया और इसके अंदर देखा हूँ तो इसके अंदर आपको एक गोली देखने को मिलेगी। जो नए मैकेनिक काम सीखते हैं याद रखें, टीवीएस का जब भी आप क्लच खोलिएगा ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। ये अगर गुम होता है, मिस होता है तो फिर आपकी गाड़ी जो है ना प्रॉब्लम करेगी क्लच में। क्लियर? तो इसे आप खास ध्यान रखें। पहला चीज़ आपने देख लिया, शुरू करते हैं इसके क्लच कवर से। क्लच कवर से शुरू करेंगे ताकि आपको क्लियरली मैं समझा सकूं। क्लियर? तो यहाँ पे देखें, ये जो एक यूनिट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इसके क्लच कवर में, इसे दो तीन कामों के लिए उपयोग में लाया जाता है। सबसे पहला अगर काम देखें ना तो वाइब्रेशन को कम करने के लिए इस चीज़ को यूज किया जाता है। सबसे पहला है, मैं इसकी जो ये टेक्नोलॉजी अगर देखा है ना तो मैंने देखा है बाजाज की सिटी हंड्रेड में। उसके अंदर क्या था कि जब मैं मैग्नेट कवर ओपन करता हूँ, उसके अंदर आपने भी देखा रहेगा, तो इस तरह से एक प्लेट टाइट मिलेगा डिस्कवर वगैरह सभी में। तो उससे क्या होता है जो है ना वाइब्रेशन एकदम काफ़ी हद तक का कम हो जाता है। इंजन के अंदर से ज़्यादा वाइब्रेशन नहीं होता, ये सारा वाइब्रेशन अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेता है। क्लियर? बट यहाँ पे टीवीएस वालों ने ये जो यूनिट है ये दो कामों के लिए यूज किया गया। पहला तो इसके वाइब्रेशन को घट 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 जो क्लच साइड से साउंड आएगा उसको कम कर देगा। दूसरा क्या है कि इसको एज अ ऑयल पंप का जो है यूज किया गया है। ऑयल पंप तो इसका यहाँ पे लगा हुआ है, बट इसका डायरेक्शन अगर देखें जिस साइड से ये क्रैंक क्रैंक में ऑयल पहुंचाता है, सबसे पहले यहाँ पे इसका ऑयल एंटर होता है, इस जगह पे इस साइड से पाइपलाइन बना हुआ है और यहाँ पे इसका पाइपलाइन बना हुआ है, और इस साइड से होते हुए यहाँ से होते हुए देखिए यहाँ पे हॉल है, जैसे कि पिछले बार इसका जो विक्टर में इसी जगह पे ब्लॉक हो गया था वन वे का रोलर, जिसकी वजह से हेड में ऑयल का ट्रांसफर नहीं हो रहा था। तो इस साइड से होते हुए यहाँ से ऊपर क्रैंक में इसका जो है और ऊपर हेड में भी ऑयल का ट्रांसफर होता है। ये चीज़ आप देख लीजिए। बाकी ये देखें स्टार सिटी, टीवीएस, विक्टर सभी के अंदर ये जो है आपको सेम देखने को मिलेगा। ऑयल पंप यहाँ पे सेम देखने को मिलेगा। क्लच के अंदर थोड़ा सा बदलाव है और इसका बैलेंसर वेट एकदम सेम टू सेम वही रखा गया है, वही विपरीत दिशा में इसे जो उल्टा घुमाएंगे तो खुलेगा। एक चीज़ अगर मैं दिखा दूं तो इसके क्लच साइड से तो इसके किक लगने का जगह को बंद कर दिया गया है, बट अगर क्रैंक में देखें ना, इसके यहाँ पे क्रैंक केस में तो देखें यहाँ पे एक हॉल है जो इस साइड से उस साइड डायरेक्ट जा रहा है, जिससे क्लियर पता चलता है कि अगर आप चाहें तो इसके अंदर किक को आसानी से असेंबल कर सकते हैं।
ये देखिए हॉल आपको क्लियर दिख रहा है ना, एकदम यहाँ से वहाँ तक का, इस साइड से उस साइड आपको क्लियर दिख रहा होगा। यहाँ पे आप इसके अंदर जो है ना किक का उपयोग कर सकते हैं, किक लगा सकते हैं। बाकी गियर में भी चेंज है। पहले की गाड़ियों में इसका जो TVS Star City, TVS Victor में क्या देखने को मिलता था कि गियर का स्टॉपर ऊपर था, ड्रम स्टॉपर पट्टी, गियर सेलेक्टर, सारी चीज़ों ऊपर, बट इसी चीज़ को नीचे शिफ्ट कर दिया गया। देखें यहाँ पे शिफ्ट कर दिया गया। ये इसका ड्रम स्टॉपर पट्टी है, यहाँ पे इसका गियर सेलेक्टर है और नीचे भी अगर आप देखें तो आपको काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिलेगा। बाकी क्लच साइड एकदम नॉर्मल रखा गया। ये इसका हाउसिंग है, ये इसका हब, ऊपर इसका सेंटर है, ये इसका बैलेंसर है, इधर इसका जो है टाइमिंग चेन वाला एरिया पहले हुआ करता था, बट अभी इसके लेफ्ट हैंड साइड में है। बाकी आप देख लें, आपको ऐसा कुछ ऐसे खास बदलाव आपको देखने को नहीं मिलेगा। सिर्फ आप इसके अंदर सिंगल हॉल करके जो ना किक उपयोग में ला सकते हैं, किक को लगा सकते हैं। यहाँ पे देख लें, ये सारी चीज़ें आपको अंदर देखने को मिलेगा। ये इसी चीज़ को लेकर मैंने ओपन किया था। जब इसके अंदर कोई भी खराबी आएगी, पिकअप का प्रॉब्लम या कोई साउंड या किसी तरह से कोई भी खराबी आएगी, तो उस समय हम इसको ओपन करेंगे और अंदर क्लच वगैरह जांचेंगे कि क्या उसके अंदर प्रॉब्लम आता है। ज़्यादातर विक्टर के अंदर क्या होता था कि हाउसिंग का जो बीच का बूश होता था ना, वो ख़राब हो जाता था और उसकी वजह से ये गड़गड़ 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 आवाज़ करता था। अभी भी देखें ये ढकढकाहट इसके अंदर भी है, ये देखें ये धीरे धीरे क्या होता है बढ़ जाता है, बीच का बूश जो है ना घिस जाता है, जिसकी वजह से ज़्यादा साउंड करती है गाड़ी। तो वो आने वाले समय में अगर प्रॉब्लम करेगी तो उसका भी एक अलग से वीडियो आपको बना के दिखाएंगे। अभी वीडियो को यहीं पे एंड करते थे कर देते हैं, क्योंकि मेन मोटिव था मेरा ये दिखाना कि कैसे कैसे ये सारी चीज़ें काम करता है और अंदर अंदर क्या क्या बदलाव है। तो तीन स्टेप में इसको मैंने कंप्लीट कर दिया। अगर आप पहला और दूसरा स्टेप नहीं देखें कि कैसे इसका सेल्फ काम करता है, कैसे इसके अंदर थ्री वाल्व दिया गया, तो चैनल के ऊपर विजिट कीजिए और वीडियो ज़रूर से ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन उसमें दिया है। ये मैंने इसके क्लच साइड के बारे में बता दिया। चलिए अब इसको हम यहीं पे एंड करते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। देख लें गाड़ी का सारा सिस्टम कैसे सारा काम करता है।